वेलकम टो गरिमास किचन हमारी आज की रेजिपी है रवाइडली ये एक साउथ इंडिन डिश है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी होता है तो आएए इसके इंग्रीडियंट्स जान लेते हैं रवा एक कप, दही एक कप, नमक स्वादा नुसार, रिफाइन डॉयल दो चम्मच, राई एक चम्मच, उरद दाल एक चम्मच, कटे हुए काजू चार पांच, जीरा एक चम्मच, हींग दो तीन चुटके, हरी मिर्च, अद्रक और करी पत्ता, इनो एक चम्मच, पहले हम एक बाउल में रवा ले लेंगे, फिर इसमें दही और नमक डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका गोल त्यार करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, देखे ये गोल इस प्रकार से दिखेगा, अब हम इसे ढखकर 15 पीसमेट के लिए लग देंगे, 15 पीसमेट बार ये हमारा बेटर त्यार है, अब हम इसमें तड़का लगाएंगे, इसके लिए एक फईपैन में तेल गरम करेंगे, तील गरम हो जाने पर मैं इसमें राई डाल देंगे, फिर हींग, उरत दाल, जीरा, काजू, हरी मिर्च, अद्रक और करी पत्ता डाल देंगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यहारा तड़का त्यार हो चुका है, अब हम इसे इडली के गोल में डाल देंगे, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इस घोल में इनो मिला देंगे, ध्यान रहे इनो हमें सबसे लास्ट में मिलाना है, अगर इसे पहले मिला देंगे तो इडली ठीक से नहीं बनेगे, इनो मिला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हमारा इडली बैटर त्यार हो चुका है, अब हम इडली साचा लेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल लगा देंगे, तेल लगा के एक स्पून से इडली बैटर को उसमें डाल देंगे, दोस्तों, अगर अपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, और बैल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, इडली मेकर में इडली बैटर को डाल देंगे, अब हम एक बरतन में पानी करम करेंगे, जब पानी में उबाला जाए तो इसमें इडली मेकर डाल कर उसे ढख देंगे, इसे करीब 15-20 मिनट तक ढख कर रखना है, अब हम इसे खोल कर चेक करेंगे कि हमारा इडली परफेक्ट पका है या नहीं, इसके लिए हम एक बाल में पानी लेंगे और उसे उंगली पर लगाके इडली को टच करके देखेंगे, यह उंगली पर नहीं चिपक रहा है, तो हमारा इडली बनकर तैयार हो चुका है, अब इसे सामधानी से इडली मेकर से निकालेंगे, अब हमारा इडली सर्फ करने के लिए तैयार है, इसे आप सामबर, नारिल की चट्नी के साथ सर्फ कर सकते हैं, नारिल की चटनी और सांबर की रेसिपी मेरी पिछली वीजियो में थी इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी तो यह हमारी ली तैयार हो चुकी है दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू